आज मेरे खारत नरक चतूतियानी के छोटी दिवाली के पूजा हो रहा है तो आईए आप लोग भी मेरे साथ सामीलों के पूजा की लिए नरक चतूतियानी के छोटी दिवाली के पूजा भी दिपावली की धंतेरस के पूजा की तरह ही होती है जो हमने धंतेरास के दिन फूल चड़ा रखे थे वो सब को निकालेंगे और इसमें ताजे फूल चड़ाएंगे आसपास के जगों को थोड़ा साफ कर दिये थे मैंने क्योंकि ये एकदम फैल चुके थे तो पापा सभी देवी में फूल चड़ा रहे हैं और कुबेर जी जो लश्मी जी के किनारे बैठे थे उनको आज उठा देंगे दीपा वाले के पूरे चार पांद दिनों तक देशी घी का दीपा की जलाएंगे ये बेहादी अच्छा और तुप माना जाता है ऐसे आपको पता हुआ की पहले के समय में देशी घी कही दीपा जलाते थे इन दिन बहुत ही जादा पुटा का फूट रहा था तो आवाज से हमारे मेर की बिलिया डर रही थी और वो इस तुझे के पास आकर के बैठ गई थी हम देख़ा बोली ति मैं जहां बैठा हूं मैट जी के बहुत से दर लग रहा है इसमिंए गली में घ्रेट है ऑम रही थी हमेरा हुआरो सम हमना के पासर रहते हैं को कि हम इने सालों से घाना दे रहे हैं जो हम खाते多 ह intent पूजा विग्रा करने के बाद हम आती करेंगे आती किरेंगे पूजा के बाद आती कि अच्छा आती कि अच्छा आती कि अच्छा आधा कि अच्छा पूजा पूरी तरही से हो चुकी है दोस्तों पूजा बहुत लंबी दिलागे आधा पूंग गणता लेकिन मैंने वीडियो का स्पीड बढ़ा किया और बहुत सारे पास को काट के आपको दिखाया है दीपावली के एक दिन पहले यमराज के लिए दीवदान किया जाता है यह दीवदान इसलिए किया जाता है क्योंकि बुरे लोगों से आपके परिवार की रक्षा हो और आपका अकाल मृत्यों नहों अगर आपके घर में एक्सिडेंट या कुछ बुरी घटनाय होती है तो उसके लिए यम दिया जलाया जाता है मैंने इसके लिए क्रॉपर वीडियो बना रखी है यह वीडियो राज को साढ़े दस बज़े के लबबग अप्रोड कर रहे हूं साढ़े दस बज़े के परिजब सब सो जाते हैं तो यह यह मराज को दीवदान किया जाता है करने गाने घर के बाहर दखेड निशा में यो समें यह जलाते हैं वैसे आप घो मुखी दीवदान जनाई ये चरहко पाने टार्प्ट करण मेरा कमाने तो फूरख मकां को जलाते हैं उसमें दिया जलाएंगे और दीपक पे एक सिक्का और सबसो के दाने डालते हैं अगर बत्ती जला कर पूजा करते हैं ये कुछ फोटो क्लिक्स आज की मैं दो भर से रंगोली बना रहे थी तो मेरी रंगोली भी आपको कैसी लगी मुझे दिखाईए और मैं फटा कर रखी हैं तो वीडियो कैसी लगी मुझे बताएं मेरी चैनल को सब्सक्राइब और शेक करें